Property News. तामीर से तकमील तक।
अच्छा अ, हमारे मुतअद्दिद इंटरव्यूज़ में cda के इदारे में बहुत तनकीद की गई है, क्योंकि आप भी इस काम से मुंसलिक हैं। कैसा तजुर्बा रहा है आपका cda के साथ? क्या समझते हैं cda का इदारा रिश्वत के बगैर काम करता है?
देखें, मेरे लिए ये कहना तो खैर बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं एक बात बताऊँ आपको, जब भी आप cda हो, rda हो या और जो भी इनसे मुतल्लिका महकमे हैं, अगर आप अपने कागजात, अपनी चीज़ें, प्रोसीजर्स पूरे करके आप उनको देते हैं ना, तो नॉर्मली काम रुकता नहीं है। देखिए, रिश्वत कहाँ देनी पड़ती है?
थोड़े बहुत तो देने पड़ते हैं ना। हम्म
रिश्वत वहाँ देनी पड़ती है कि जब आप प्रोसीजरल रिक्वायरमेंट को पूरा ना करें और उनसे कहें कि जी इसको आप इग्नोर कर दें,
हम्म हम्म
वहाँ आपको फिर नाजायज़ ज़राए इस्तेमाल करने पड़ते हैं। आप अपना काम सीधा करें, आपको ज़रूरत ही नहीं है किसी को पैसे देने की। Ma'am as such I have no bad experience with CDA, personally speaking.
अच्छा।
अच्छा, हमारा इसलिए भी है कि सोसाइटी, हमारी सोसाइटी के बारे में एक आम इम्प्रेशन है, हर इदारे में ये इम्प्रेशन है कि यार ये मल्टी वाले गलत काम नहीं करते।
हम्म मल्टी वाले गलत काम नहीं करते, लेकिन जब भी हम किसी के पास जाते हैं वो यही कहते हैं हम गलत काम नहीं करते, मार्केट में, सोसाइटी में लोग कहते हैं कि हम गलत काम नहीं करते।
हाँ, ये गलत काम नहीं करते। कहती है तुझको खल्क खुदा गायब आना क्या। आप हमसे ना ना पूछें, उनसे ना पूछें, आप खल्क खुदा से पूछें ना कि वो हमारे बारे में क्या कहते हैं।
हम्म हम्म
आप इदारे मसलन cda में जाके आप पूछें कि जी मल्टी सोसाइटी कैसी है, छोड़ दें cda को, नैब में जाके पूछें आप।
हम्म हम्म। राव साहब, अगर मैं आपको तीन ऐसी सोसाइटीज़ के नाम बताऊं और अब मैं बोलूं आपको कि आप उन सोसाइटीज़ के बारे में एक जुमला कहें तो आप क्या कहेंगे? पहली सोसाइटी Park View City जो है।
As far as society is concerned, it's not a bad society, it's a good society. But uh, उस एरिए में रेजिडेंशियल फैसिलिटीज़ को अलाउ करना, ये जो बेसिक जो स्पिरिट थी for the establishment of the capital here in Islamabad, ये उसके अगेंस्ट है।
ओके,
इसलिए कि एनवायरनमेंट के अगर पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो वो एरिया पूरा पार्क एरिया था। Because I happen to be, जो आपने पहले बात की, मैं मेरा प्रॉपर्टी की फील्ड से कोई ताल्लुक़ नहीं कभी रहा, कभी भी नहीं रहा।
बिल्कुल।
मैं तो गवर्नमेंट सर्विस की पैंतीस छत्तीस साल, और उसमें वो भी आपने सही कहा कि ज़्यादातर मेरा अदबी और उस फील्ड से ज़्यादा ताल्लुक़ रहा, लेकिन नौकरी की के, के शोबे के जो इब्तदाई साल हैं उनमें मैं cda में भी रहा।
मैंने इसके मास्टर प्लान और इसका पूरा जो था ये बैकग्राउंड मेरी नज़र में है, पढ़ा हुआ है मैंने।
यानी आंखों के सामने आप, आपने islamabad को बनते हुए देखा है।
हाँ, तो it's against the spirit of the establishment of capital here. ये एरिया पूरा पार्क एरिया था, यहाँ पे पार्क्स होने चाहिए थे, ग्रीनरी होनी चाहिए थी।
हम्म हम्म हम्म।
I don't know कि इन्होंने क्यों, इन्होंने क्यों ये चेंज किया, मुझे नहीं समझ में आता।
एटमॉस्फेयर भी चेंज हो गया बिल्कुल। हम्म
And I tell you in the long run मेरा ख्याल है कि ये लोग पछताएंगे कि ये हमारा कोई अच्छा फैसला नहीं है।
अच्छा सर, हम्म
हाँ, इस पूरे एरिया को आप देख लें, जोन फाइव तक ये आप जब चले जाएं ना, ये जहाँ आपका रावल डैम से आगे और वो बहरिया का कुछ बना हुआ है, फिर आगे पता नहीं जिन्ना टाउन है और रवात तक आप चले जाएं, DHA और ये सारा, ये सारा पार्क एरिया था।
हम्म हम्म
पार्क कहाँ चले गए, वो खूबसूरती कहाँ गई जो इस शहर की पहचान है? वो ग्रीन एरिया कहाँ चले गए? सारे दरख्त काट दिए, सब हर चीज़ लोगों ने, जिन्होंने वहाँ स्कीमें बनाई हैं बुलडोज़र फेर दिए वहाँ पे। I tell you in the early seventies जब हमने यहाँ सर्विस शुरू की, मैंने इस शहर में स्नोफॉल होते देखी है islamabad में।
islamabad में,
मैंने इस शहर में अगर आज गर्मी पड़ी है तो अगले दिन बारिश होते हुए देखी है। आज सब चीज़ें नापैद हैं
because of developments.
because of these all absolutely wrong and painful decisions. It's absolutely wrong decision. जिसने भी लिया है अल्लाह उसे पूछेगा, मेरी उसे बद्दुआ है।
दूसरी society sir, blue world city का बहुत बोलबाला है, क्या कहेंगे?
ना उसका कोई layout plan है ना कुछ है, वो मैं उसके बारे में क्या कहूँ। सवाल ये है, एक स्कीम जिसका layout plan नहीं है, अप्रूव्ड नहीं है, धड़ाधड़ लोग उसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं।
सवाल ये है
अब अब
तो लोग बेवकूफ़ी क्यों कर रहे हैं? जब सोसाइटी को जो है प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगी तो फिर इन लोगों ने रोना भी है बाद में कि हमारे साथ ये हो गया।
देखो, everybody is trying to find shortcuts के पैसा मिले। भाई एक है ना, एक ट्रेंड है, पैसा आए पैसा आए कहीं से, जहाँ से उन्हें उम्मीद लगती है डाल देते हैं, फिर रोते हैं।
हम्म हम्म हम्म। कैपिटल स्मार्ट सिटी के बारे में क्या कहेंगे?
I don't know about that, I haven't heard it, I have never seen it.
okay. हम्म हम्म।
हाँ, मैंने
राव साहब, नॉर्मली हमारे इंटरव्यूज़ की ड्यूरेशन जो है वो इतनी लंबी होती नहीं है, लेकिन आपके साथ गुफ्तगू में बहुत मज़ा आ रहा है और चा, दिल चाह ही नहीं रहा कि ये इंटरव्यू ख़त्म हो। क्या कहेंगे इस हवाले से कि जो हमारी नौजवान नस्ल है, क्या उसको प्रॉपर्टी के काम में आना चाहिए?
डेफिनेटली, इसलिए कि ये शोबा जितना अहम है और जितना ये, मैं तो इसको कहूँगा सेक्रेड है।
उसमें जब तक पढ़ी लिखी नौजवान नस्ल नहीं आएगी, पढ़ी लिखी, उस वक्त तक जो ट्रस्ट डेफिसिट है वो ख़त्म नहीं होगा।
हम्म।
जब ये नई नस्ल पढ़ी लिखी आएगी और एक एक सिस्टम के तहत जब इसको लेके चलेगी तो न सिर्फ लोगों की खिदमत होगी, कौम की खिदमत होगी, बल्कि इस शोबे को भी बहुत तरक्की मिलेगी और ट्रस्ट जो है ना वो बहाल होगा लोगों का इसके ऊपर।
हमारे चैनल से जुड़े जो हैं लोग, जो प्रॉपर्टी से मुंसलिक लोग हैं, उनको कोई पैगाम देना चाहें तो आप दे सकते हैं। प्रॉपर्टी में मज़ीद बेहतरी किस तरह से लाई जा सकती है?
देखिए जी, मैं तो एक ही बात ये कहूँगा while having seen my experience here कि they should deliver and they should deliver quality. लोग बहुत सारी बातें करते हैं मीडिया में भी malik riaz bahria town के बारे में, but I admire him because उसने इस मुल्क में रिहाइश रेजिडेंसेस के हवाले से एक स्टाइल दिया लोगों को, एक पहली दफ़ा इंट्रोड्यूस कराया है कि कैसे रहा जाता है और ये रेजिडेंसेस कैसे बनती हैं।
हम्म।
It the credit goes to him, he is the one who have introduced this idea to this country.
hmm.
Malik Riaz के बाद islamabad रावलपिंडी में इस Real Estate की दुनिया में जो दूसरा नाम उभरा वो चौधरी अब्दुल मजीद का था। ये आज मल्टी सोसाइटी जिस क्रेडिबिलिटी और रिप्यूट जो इसे हासिल हुआ, ट्रस्ट लोगों का लिया, इसमें चौधरी अब्दुल मजीद की का विज़न, उसकी हार्ड वर्क और टीम वर्क जो है ये सब उसी का नतीजा है। इस सोसाइटी के पहले सदर थे के यू फारूकी साहब, जिनका अपना सिविल सर्विस में एक बहुत बड़ा नाम है, और उनकी पूरी टीम ने इसमें अनथक कोशिश की और आज इस सोसाइटी को इस मुकाम तक पहुंचाया। उसके बाद ही गवर्नमेंट की स्कीमों में भी बेहतरी आई और उसके बाद फिर बाकियों ने भी जो स्कीमें लॉन्च की तो अब वो अच्छा layout plan बनवाते हैं, माहिर लोगों से कंसल्टेशंस होती हैं।
हम्म।
तो मैं उनको बहुत एडमायर करता हूँ। मतलब I have never met him, I have never seen him, I have no plot anywhere in any Bahria Town at all, but I admire him. बाकी जो आगे आए वो मैं तो उनको यही कहूँगा कि डिलीवर करें, क्वालिटी डिलीवर करें और ट्रस्ट लोगों का जो है ना वो लेने की कोशिश करें।
हम्म।
ये पैसा प्रॉफिट भक्ति बात होती है, बट the most sustainable जो है चीज़ वो ट्रस्ट है, जो मैं यहाँ देखता हूँ, जो हम यहाँ कर, हमारे पर करते हैं।
वो ट्रस्ट है जो आपका करते हैं लोग,
आप देख लें, किससे पूछें, हमसे ना पूछें, किससे पूछें।
हम्म। हम्म।
कभी हमने किसी अखबार टीवी पे इश्तहार नहीं दिया। जब भी हमारे यहाँ कोई स्कीम लॉन्च होती है, within two three four days and the entire plots are sold out.
सही।
Muhammad Aslam Rao साहब, बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त हमें दिया और हम जानते हैं कि ये इंटरव्यू हमने बहुत दफ़ा जो है ना वो आपके काफ़ी लोग इंतज़ार करने वाले हैं, तो वो बाहर इंतज़ार कर रहे होंगे। इसके साथ ही जो है ना नाज़रीन प्रोग्राम जो है हमारा इंटरव्यू ख़त्म होता है और अगर आपके कोई क्वेश्चंस हैं, आपकी कोई क्यूरीज हैं, तो आप हमारे चैनल के थ्रू जो है वो हमसे पूछ सकते हैं ताकि हम अपनी आने वाली वीडियो में अपने नई जो कारोबारी शख्सियत है उनसे पूछ सकें। ये मेरे लिए एक ऐसा इंटरव्यू था जिसमें मेरा सवाल करने को कम बल्कि सुनने को ज़्यादा दिल किया। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने भी इस इंटरव्यू को ऐसे ही एंजॉय किया होगा। मज़ीद इस तरह के इंटरव्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपसे मुलाकात होगी अगले इंटरव्यू में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।
Thank you very much.